गुड मॉर्निंग दोस्तों, हमने पिछली कक्षा में प्रश्नावली 5.2 के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, सेकंड और थर्ड देख लिए, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। आज क्वेश्चन नंबर फोर्थ और फिफ्थ दो क्वेश्चन करने वाले हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन अपने को दे रखा है, एक अपने पास एपी की सीरीज है जिसमें वैल्यू है अपने पास थ्री, एट, थर्टीन और एटीन का कौन सा पद सेवेंटी एट है। यहाँ पे अपने पास ए की वैल्यू है, डी सार्वंतर कॉमन डिफरेंस यहाँ से निकाल लेंगे डी की वैल्यू, और अपने पास ए एन की वैल्यू सेवेंटी एट है। इनके बीच के टर्म अपने को नहीं पता, अर्थात अपने को एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है इसमें। तो इसके लिए सबसे पहले ए है अपने पास जो गिवन उसको लिख लेंगे। ए की वैल्यू यहाँ से थ्री, ऐसे ही यहाँ पे डी की वैल्यू निकालेंगे। डी का फॉर्मूला होता है A two minus A one. A two की वैल्यू अपने पास एट माइनस ए वन की वैल्यू अपने पास तीन। तो डी यहाँ से निकल के आया अपने पास, एट में से थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे हम तो यहाँ पे बचेंगे अपने पास फाइव। ऐसे ही ए एन की वैल्यू अपने पास कितनी है यहाँ से सेवेंटी एट। अपने पास ए एन का फॉर्मूला है A N is equal to A plus N minus one into में डी। जो वैल्यू अपने पास गिवन है उनकी वैल्यू पुट करेंगे इसमें। ए एन की वैल्यू अपने पास seventy eight is equal to A की वैल्यू अपने पास थ्री प्लस एन की वैल्यू अपने पास गिवन नहीं है जो निकालनी है अपने को, और डी की वैल्यू अपने पास फाइव। अब इसे सॉल्व करेंगे, seventy eight is equal to three plus, अब ये फाइव एन के साथ मल्टीप्लाई होगा फिर वन के साथ, तो फाइव एन माइनस के फाइव। अब माइनस के फाइव और थ्री प्लस के, यहाँ से माइनस के टू बचेंगे और लेफ्ट साइड में आएंगे अपने पास तो प्लस के हो जाएंगे, तो सेवेंटी एट प्लस के टू इधर आएंगे अपने पास फाइव एन। सेवेंटी एट और टू अपने पास हो जाएंगे eighty is equal to five N, और यहाँ से एन की वैल्यू आ जाएगी अपने पास, ये इसके नीचे चला जाएगा डिवाइड में, एटी डिवाइड बाई फाइव। अब इसे पाँच की टेबल से काटेंगे तो यहाँ से फाइव वन जा फाइव थ्री थर्टी सिक्स, तो अपने पास एन की वैल्यू आ गई सिक्सटीन, और ये अपने को निकालना था, ये अपना फाइनल आंसर।
अब फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन में अपने पास दो पार्ट दे रखे हैं, जिसमें अपने को निकालना है निम्नलिखित समांतर श्रेणियों में प्रत्येक श्रेणी में कितने पद हैं। यहाँ पे अपने पास बताने हैं कि एन की वैल्यू बतानी है, नंबर ऑफ टर्म कितनी है, अर्थात एन की वैल्यू कितनी है यहाँ से। तो इसके लिए पहला क्वेश्चन अपने पास दिया गया है, एक सीरीज अपने पास सेवन, थर्टीन, नाइनटीन और टू हंड्रेड फाइव। इसमें से अपने को पता नहीं कितनी टर्म आएंगी, कितनी आएंगी वैल्यू अपने पास, उनकी टोटल वैल्यू अपने को निकालनी है। तो उसके लिए अपने को एन की वैल्यू चाहिए। एन की वैल्यू के लिए अपने पास वही सेम फार्मूला ए एन वाला, यहाँ से प्रथम पद है, यहाँ से अपने पास ए की वैल्यू यहाँ से सात, ऐसे यहाँ पे डी की वैल्यू है A two minus A one. तो A two minus A one, A two की वैल्यू यहाँ से थर्टीन माइनस के ए वन की वैल्यू है सात। तो अपने पास कितनी वैल्यू बचेगी यहाँ से, थर्टीन में से सेवन को माइनस करेंगे सिक्स वैल्यू, तो डी की वैल्यू अपने पास आई है सिक्स। ऐसे ही ए एन की वैल्यू अपने पास की है, जो टोटल वैल्यू है टू हंड्रेड फाइव, जो लास्ट की वैल्यू होती है वो ए एन की वैल्यू होती है। तो ए एन की वैल्यू अपने पास टू हंड्रेड फाइव। तो अपने पास फॉर्मूला है A N is equal to A plus N minus one और मल्टीप्लाई में है डी। तो ए एन की वैल्यू अपने पास यहाँ से कितनी है two hundred five is equal to A की वैल्यू अपने पास seven plus N minus one, N की वैल्यू अपने को वैल्यू निकालनी है और डी की वैल्यू अपने पास यहाँ से सिक्स। अब इसे सोल्व करते हैं। सोल्व करने के लिए सबसे पहले टू हंड्रेड फाइव सेवन प्लस इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स को एन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स एक्स सिक्स एन, ऐसे ही माइनस सिक्स को वन के साथ करेंगे तो सिक्स आएगा अपने पास। सेवन में से सिक्स को सेपरेट करेंगे, माइनस करेंगे तो अपने पास वन बचेगा प्लस का, और इधर साइड में जाके अपने पास माइनस का हो जाएगा टू हंड्रेड फाइव माइनस का वन इज इक्वल टू अपने पास बचे सिक्स एन। अब टू हंड्रेड फाइव में से माइनस को माइनस करेंगे एक, तो अपने पास बचेंगे two hundred four is equal to six N. अब इसे सॉल्व करेंगे, यहाँ से एन की वैल्यू निकालेंगे, सिक्स इसके नीचे जाएगा तो N equal to two hundred four divide by six. अब छः का भाग लगाएंगे इसमें, छः तीय अठारह तीन, और यहाँ से अपने पास दो बचे चौबीस हो गए, छः चौक चौबीस, तो एन इज इक्वल टू अपने पास आ गया थर्टी फोर।
और यही वैल्यू अपने को निकालनी थी कि एन की कितनी वैल्यू होंगी। उसके बीच में अपने पास टोटल, इस क्वेश्चन में अपने पास टोटल कितनी टर्म होंगी यहाँ से 34। ये अपना फाइनल आंसर। अब इसका सेकंड पार्ट करते हैं। सेकंड पार्ट अपने पास गिवन है। सेकंड पार्ट देखो दोस्तों, एटीन, एटीन, अट्ठारह, पंद्रह से एक बट्टे दो, पंद्रह से एक बट्टे दो, थर्टीन और एक अपने पास माइनस के फोर्टी सेवन। अब इसे सॉल्व करेंगे, वही सेम क्वेश्चन है। ए की वैल्यू अपने पास अठारह, डी की वैल्यू यहाँ से हम निकालेंगे A two minus A one, A two minus A one equal to A two की वैल्यू यहाँ से अपने पास कितनी होगी, पहले से सॉल्व करेंगे, पंद्रह को दो के साथ गुणा करेंगे तीस, तीस में एक जोड़ेंगे इकतीस बट्टे दो, इकतीस डिवाइड बाई टू। ए वन की वैल्यू अपने पास अट्ठारह। अब पहले इसे सॉल्व करेंगे, यहाँ से एलसीएम लेंगे दो, ये कितने हो गए छत्तीस, छत्तीस में से इकतीस को माइनस करेंगे, अपने पास इकतीस माइनस के छत्तीस डिवाइड बाई टू। अब इसे सॉल्व करेंगे तो अपने पास बचेंगे यहाँ से फाइव डिवाइड बाई टू और ये माइनस का, क्योंकि माइनस वाली संख्या ऐसे बड़ी है। अब ए एन की वैल्यू यहाँ से अपने पास है फोर्टी सेवन। फॉर्मूला अपने पास ए एन का, A N is equal to A plus N minus one multiply में डी। ए एन की वैल्यू अपने पास forty seven is equal to A की वैल्यू अपने पास eighteen plus N minus one, N की वैल्यू अपने को फाइंड आउट करनी है, और डी की वैल्यू अपने पास माइनस के फाइव डिवाइड बाई टू। यहाँ से forty seven equal to eighteen, अब ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा पहले एन के साथ और फिर वन के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो यहाँ से माइनस के फाइव डिवाइड बाई टू और एन माइनस के यहाँ से अपने पास आएंगे, ये वन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो वही संख्या सेम, और माइनस माइनस हो जाएंगे यहाँ से प्लस फाइव डिवाइड बाई टू। अब दोस्तों इसको और इसको सॉल्व करेंगे क्योंकि इसके पास एन नहीं है, दोनों के पास ही, तो forty seven is equal to eighteen plus five divide by two, यहाँ से अपने पास बचेंगे फाइव बाई टू एन। अब दोस्तों इधर साइड में आएगा एटीन, तो फोर्टी सेवन माइनस के एटीन इज इक्वल टू अपने पास यहाँ से बचा five by two, five by two N.
दोस्तों ये अपने पास यहाँ से नेगेटिव था, इसमें भी नेगेटिव, नेगेटिव, नेगेटिव और नेगेटिव। अपने पास 47 और माइनस के 18 कितनी हो गई, 65 माइनस के equal to five divide by two, ये इधर साइड में आएगा तो माइनस का होगा, तो माइनस का फाइव बाई टू पहले लिख लेते हैं, फाइव बाई टू माइनस के five divide by two N, इधर साइड में आएगा तो माइनस के सिक्सटी फाइव माइनस के five by two is equal to minus five divide by two N. अब इसे एलसीएम से सोल्व करेंगे तो ये अपने पास 130 और 5 135 डिवाइड बाई टू और दोनों ही माइनस की वैल्यू हो तो minus is equal to minus five divide by two और यहाँ से अपने पास आ गया एन। अब दोस्तों 2 से 2 कैंसिल हो गया, माइनस से माइनस कैंसिल और 5 की टेबल के साथ ये कैंसिल होगा तो फाइव टू ज़ा टेन, थ्री अपने पास कैरी थर्टी फाइव हो गया, तो यहाँ से सेवन ज़ा थर्टी फाइव एन, यहाँ से एन बचा, यहाँ से फाइव के साथ कैंसिल होगा ट्वेंटी सेवन टाइम, तो एन की वैल्यू अपने पास आई है 27। ये अपना फाइनल आंसर। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट कीजिए। थैंक यू दोस्तों।